भारी हंगामे के बीच राज्य सभा और lok sabha में एक के बाद एक जो बिल है वो पेश किए जा रहे हैं और साथ ही धड़ाधड़ ये बिल मोदी सरकार पारित भी करवा ले रही है। तो इस बीच विपक्षी नेता जो है लगातार इस बात को लेकर के बौखलाए हुए नजर आ रहे हैं और इस बात को लेकर के भी विरोध दर्ज करवा रहे हैं। जी हाँ, नमस्कार, मैं हूं रानी गुप्ता और आप देख रहे हैं The News. आपको बता दें कि राज्य सभा ने खान और खनिज विकास और विनियमन अधिनियम 2023 को पारित कर दिया है। दरअसल इससे पहले ये बिल lok sabha में पेश किया गया था और आज राज्य सभा में भी केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी के द्वारा पेश किया गया और इसे पारित करवा लिया गया। तो इसी के साथ ही आज एक और बिल राज्य सभा में पेश किया गया है और कहा जा रहा है कि जल्द ये भी पारित हो जाएगा। इस बीच देखने को मिल रहा है कि Congress नेता अधीर रंजन चौधरी जो हैं वो बौखला गए हैं। उनका कहना है कि हमने अविश्वास प्रस्ताव लाया कि प्रधानमंत्री मोदी सदन में आए, लेकिन यहां पर तो एक के बाद एक कई सारे बिल धड़ल्ले से पास करवाए जा रहे हैं। बता दें दरअसल राज्य सभा ने खान और खनिज विकास और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ संतानवे में संशोधन के लिए खान और खनिज विकास और विनियमन संशोधन विधेयक 2023 पारित किया है। इससे पहले विधेयक 28 जुलाई को lok sabha द्वारा भी पारित किया जा चुका है। आपको बता दें वहीं दूसरी ओर केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने वन संरक्षण अधिनियम 1980 में संशोधन करने के लिए विचार और पारित करने के लिए राज्य सभा में वन संरक्षण संशोधन विधेयक 2023 पेश किया है। इससे पहले ये विधेयक 26 जुलाई को lok sabha से पारित हुआ था। बता दें कि वहीं संसद के मानसून सत्र में जारी हंगामे के बीच विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा को लेकर के अड़ा हुआ है। हालांकि इसको लेकर के बातें कह दी गई है और कहा गया है कि जहां 8 से 9 तारीख को इसमें चर्चा होगी तो वहीं इसको लेकर के प्रधानमंत्री मोदी 10 तारीख को जवाब देंगे। लेकिन विपक्ष मांग कर रहा है कि इस पर जल्द से जल्द चर्चा हो ताकि प्रधानमंत्री जवाब दे सके। और इसी मुद्दे पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में Congress नेता अधीर रंजन चौधरी ने ये कहा कि अविश्वास प्रस्ताव लाना मकसद यही था कि प्रधानमंत्री विपक्ष के सवालों का जवाब दे। उन्होंने कहा कि एक ओर अविश्वास प्रस्ताव पड़ा है और दूसरी तरफ धड़ल्ले से बिना चर्चा के बिल पारित किए जा रहे हैं। सुनिए क्या कह रहे हैं Congress नेता अधीर रंजन चौधरी।
राष्ट्रपति जी की राष्ट्रपति जी के साथ हम मुलाकात करने की इच्छा जताई थी और सारे राष्ट्रपति जी हमारी बात मान ली और आज हमें बोलने का और उनसे मुलाकात करने का समय भी दे चुके हैं। तो स्वाभाविक रूप से हमारे जो डेलीगेशन मणिपुर में हम लोग गए थे, वो सारे डेलीगेशन को लेकर ही हम लोग राष्ट्रपति जी की समीप हाजिर होंगे और उसके साथ साथ हमारी तरफ से एक ज्ञापन भी राष्ट्रपति जी के हाथ में सौंपा जाएगी, क्योंकि हम चाहते हैं कि मणिपुर की जो संगीन स्थिति है, इसके लिए राष्ट्रपति जी को, राष्ट्रपति जी की संज्ञान में मणिपुर के संगीन स्थिति को लाना चाहिए। ये हमारी तरफ से हम सोचते हैं कि ये हमारा भी फर्ज बनते हैं। इसी के तहत राष्ट्रपति जी से मिलना और उसके साथ साथ जो तजुर्बा हुई है मणिपुर दौर के दौड़ दौड़ने के बाद, ये सारे तजुर्बा और जो वहाँ की जो स्थिति है, जो स्थिति हम लोग खुद जायजा किए हैं, वो सारे चीज़ को सामने रखेंगे और हमारे तरफ से राष्ट्रपति जी को ये भी मांग रहेगा कि राष्ट्रपति जी खुद इस मुद्दे को गंभीरता और इस मुद्दे के विषय पे सोचे और सरकार को सचेत करे, क्योंकि मणिपुर के हालात दिन पे दिन बदतर होते जा रहे हैं। ये देश की मान लीजिए कि सिक्योरिटी के लिए भी हमारे बड़ा एक समस्या बनते जा रहे हैं। तो राष्ट्रपति जी के संज्ञान में ये लाना जरूरी, ये समझते हुए आज हम साढ़े ग्यारह बजे राष्ट्रपति जी से मुलाकात करने जा रहे हैं।
आपको बता दें, वहीं विपक्ष द्वारा संसद में किए जा रहे हंगामे से lok sabha अध्यक्ष ओम बिरला नाराज हैं। मंगलवार को दिल्ली सेवा बिल पेश किए जाने के दौरान विपक्षी सांसदों ने lok sabha में जमकर हंगामा काटा। इस बात से नाराज स्पीकर ओम बिरला बुधवार को lok sabha नहीं आए। वहीं संसद में मानसून सत्र में निजी क्षेत्र को लिथियम सहित छह परमाणु खनिजों और सोने चांदी जैसे खनिजों के खनन की अनुमति देने वाले विधेयक बुधवार को rajya sabha में पारित हो गए। केंद्रीय कोयला और खनन मंत्री प्रहलाद जोशी ने खान और खनिज विकास और विनियमन संशोधन विधेयक 2023 पेश किया। बता दें कि विधेयक को संसद के उच्च सदन ने ध्वनि मत से पारित कर दिया है। इसे पिछले महीने lok sabha ने मंजूरी दी थी। बता दें, दरअसल मणिपुर पर मुद्दे को लेकर विपक्ष लगातार केंद्र सरकार को घेर रहा है और सदन का मानसून सत्र काफी हंगामेदार गुजर भी रहा है। इससे पहले सभी 12 परमाणु खनिज राज्य के स्वामित्व वाली संस्थाओं द्वारा खनन और अन्वेषण के लिए आरक्षित थे। इस बिल ने खान और खनिज विकास और विनियमन अधिनियम उन्नीस में संशोधन किया है। इसमें पहले भी कई बार संशोधन किया जा चुका है। बता दें कि निजी क्षेत्र की खोज के लिए खोले जाने वाले परमाणु खनिज लिथियम, इलेक्ट्रिक वाहनों और ऊर्जा भंडारण उपकरणों के लिए बैटरी के निर्माण के लिए उपयोग किया जाता है। इसी के साथ ही बेरिलियम, नाइओबियम, टाइटेनियम, लैंटम और टैंटम और जिरकोनियम और इसी के साथ ही तमाम तत्व इसमें शामिल है। ये विधेयक केंद्र सरकार को कुछ महत्वपूर्ण खनिजों के लिए विशेष रूप से खनन पट्टे और मिश्रित लाइसेंस की नीलामी करने का अधिकार देता है। बता दें, दरअसल गहराई में पाए जाने वाले खनिजों में सोना, चांदी, तांबा, जस्ता, सीसा, निकल, कोबाल्ट, प्लेटिनम समूह के खनिज और हीरे शामिल हैं। सतही व थोक खनिजों की तुलना में इनका पता लगाना और खनन करना काफी कठिन और महंगा भी है। वहीं मणिपुर हिंसा के मुद्दे पर विपक्ष के हंगामे के बीच राज्यसभा में विधेयक पर चर्चा भी हुई। विपक्ष सदन में प्रधानमंत्री modi के बयान देने की मांग करता रहा और बाद में उन्होंने वॉकआउट भी कर दिया। उधर आदित्य प्रसाद जो कि BJP से हैं, Baburam Nishad BJP, Deepak Prakash BJP, G K Vasan TMC M और इसी के साथ ही वी विजय रेड्डी जो कि वाईएसआरसीपी, इसी के साथ ही एम थम्बीदुराई जो कि ए आई ए डी एम के और इसी के साथ ही सस्मित पात्रा जो कि BJD के हैं, उन तमाम लोगों सहित 11 सदस्यों ने इस पर चर्चा की और इसमें हिस्सा लिया और इस बिल का समर्थन भी किया। बता दें, दरअसल आज तीन विधेयक राज्यसभा में पारित किए जाने के लिए सूचीबद्ध किए गए थे। ये जन विश्वास संशोधन विधेयक 2023, इसी के साथ ही खान और खनिज विकास और विनियम संशोधन विधेयक 2023 और वन संरक्षण संशोधन विधेयक 2023 शामिल थे। बता दें, दरअसल जन विश्वास प्रावधानों का संशोधन विधेयक 2023 को 27 जुलाई को lok sabha से पारित किया गया था। इस विधेयक द्वारा 42 कानूनों में संशोधन किया जाएगा। ये 42 कानून 19 मंत्रालयों से जुड़े हुए हैं। इसके द्वारा छोटी मोटी गलती को अपराध की श्रेणी से हटाया जाएगा। वहीं खान और खनिज विकास और विनियमन संशोधन विधेयक 2023 द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन के कानून में सुधार किया जाएगा। विधेयक के मुताबिक 29 खनिजों की खोज के लिए लाइसेंस जारी किए जाएंगे, जिसमें सोना, चांदी, कांस्य, कोबाल्ट, निकल, सीसा, पोटाश और रॉक फास्फोरस शामिल है। साथ ही वन संरक्षण संशोधन विधेयक 2023 द्वारा वन संरक्षण अधिनियम 1980 में सुधार किया जा रहा है। आपको बता दें, दरअसल 2 अगस्त संसद ने बुधवार को खनन और खनिज संशोधन विधेयक 2023 को मंजूरी दी, जिसमें कुछ महत्वपूर्ण खनिजों के खनन को निजी क्षेत्र को दिए जाने का प्रावधान है। इस दौरान सरकार ने आश्वासन दिया है कि वो खनन क्षेत्र में पारदर्शिता को लेकर प्रतिबद्ध है और राज्यसभा ने चर्चा के बाद इस विधेयक को ध्वनिमत से पारित कर दिया है। lok sabha में यह पहले ही पारित हो चुका है। इस बीच जिस तरीके से एक के बाद एक जो बिल पारित करवाए जा रहे हैं सरकार के द्वारा और उनके मंत्रियों के द्वारा, इस चीज को लेकर के विपक्ष भी काफी ज्यादा हैरान है, काफी ज्यादा उन्हें झटका लग रहा है और इसकी बौखलाहट भी वो जाहिर करते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि उनका कहना है कि हम इस पर चर्चा नहीं कर रहे हैं, हम इस पर भाग भी नहीं ले रहे हैं, इसके बावजूद धड़ल्ले से ये बिल पारित करवाए जा रहे हैं। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।